Hello friends, welcome to our channel Technical Centre. आज इस वीडियो में मैं आपके लिए बहुत ही बड़ी अपडेट लेके आए हैं। ये update Power Grid Corporation of India Limited की तरफ से निकल कर आ रही है। तो चलिए इस वीडियो में बात करेंगे कि ये अपडेट किन के लिए है और इसमें कितनी पोस्ट रखी गई और कौन कौन से इस फॉर्म को अप्लाई करने के लिए एलिजिबल हैं। उससे पहले अगर आप हमारे चैनल पर पहली बार आए हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर दें। अगर आज का ये आपको अपडेट अच्छा लगे तो इसे लाइक भी जरूर कर दें। चलिए देखते हैं पोस्ट का नाम क्या है। Recruitment for the post of diploma trainee electrical and civil. ठीक है, आपको जैसा कि पता है कि पावर ग्रिड में कुछ दिन पहले एक शॉर्ट नोटिस जारी किया था जिसमें उन्होंने बताया था कि इलेक्ट्रिकल और सिविल डिप्लोमा ट्रेनिंग के लिए वो रिक्रूटमेंट निकालने वाले हैं, मगर उन्होंने फुल डिटेल नोटिफिकेशन नहीं बताया था, जिससे बहुत ही कन्फ्यूजन थी। आज उन्होंने फुल नोटिफिकेशन अपना जारी कर दिया। जैसे कि आप यहाँ देख सकते हैं, यहाँ डेट दिया हुआ है 24 मई 2021, यानी कि आज का ही अपडेट है। चलिए देख लेते हैं इनमें सारे फुल डिटेल्स क्या क्या बताई गई हैं। देखिए, आपकी जो पोस्ट है वो आपकी पोस्ट है डिप्लोमा ट्रेनिंग इलेक्ट्रिकल और डिप्लोमा ट्रेनिंग सिविल, यानी कि इसमें दो पोस्ट रखी गई, एक डिप्लोमा ट्रेनिंग इलेक्ट्रिकल के नाम से, एक डिप्लोमा ट्रेनिंग सिविल के नाम से। टोटल जो सीट रखी गई है वो इलेक्ट्रिकल वालों के लिए 30 सीट रखी गई है और सिविल वालों के लिए 5 सीट रखी गई। ठीक है, आप यहाँ देख सकते हैं कि कैटेगरी वाइज जो है आपकी सीट वो रिजर्व है। ठीक है, चलिए और इसकी इंपॉर्टेंट डिटेल्स देख लेते हैं कि क्या है इसमें, क्वालिफिकेशन क्या रखी गई है। क्वालिफिकेशन आप देख सकते हैं कि डिप्लोमा ट्रेनिंग इलेक्ट्रिकल के लिए आपकी जो क्वालिफिकेशन रखी गई है वो रखी गई full time regular 3 years diploma from recognised technical board institute with minimum 70% marks for general, OBC, EWS candidate and pass marks for SC, ST, PWD। यानी कि आपने 3 इयर्स का डिप्लोमा किया हो इलेक्ट्रिकल से, ठीक है, और आपके मिनिमम 70% मार्क्स अगर आप जनरल या OBC या EWS से बिलोंग करते हैं तो आपको 70% मार्क्स मिनिमम है। अगर आप SC, ST या PW से बिलोंग करते हैं तो केवल पासिंग मार्क आपके लिए क्राइटेरिया रखा गया, यानी कि आप अगर SC, ST या PW से बिलोंग करते हैं, सिर्फ पास हैं तब भी आप इस फॉर्म को फिलअप कर सकते हैं। मगर आप अगर OBC, EWS या जनरल से बिलोंग करते हैं तो आपको मिनिमम 70% नंबर आपको होना ही चाहिए, तभी आप इस फॉर्म को फिलअप कर सकते हैं। ठीक है, इसमें देखिए कौन कौन से ब्रांच वाले इस फॉर्म को फिलअप कर सकते हैं, क्योंकि पोस्ट का नाम तो इलेक्ट्रिकल है, तो क्या सिर्फ इलेक्ट्रिकल वाले फिल कर सकते हैं? नहीं। देखिए इसमें अगर आपने इलेक्ट्रिकल इंजीनियरिंग किया है या इलेक्ट्रिकल पावर से किया है या इलेक्ट्रिकल एंड इलेक्ट्रॉनिक्स से किया है या पावर सिस्टम इंजीनियरिंग से किया है या पावर इंजीनियरिंग इलेक्ट्रिकल से किया है, तो इन सब में से किसी ब्रांच से अगर आपने डिप्लोमा किया है तो आप इस पोस्ट के लिए अप्लाई कर सकते हैं। ठीक है, इसके लिए जो एज रखी गई है वो जनरल वालों और EWS के लिए 27 ईयर्स रखी गई है मैक्सिमम एज। ठीक है, और OBC वालों के लिए 30 ईयर्स तक छूट दी गई है, अगर आप 30 ईयर्स तक हैं तो आप इस फॉर्म को फिलअप कर सकते हैं। और 32 ईयर्स तक SC ST वालों को फॉर्म फिलअप करने के लिए अलाउ किया गया है। ठीक है, सेकंड आपकी पोस्ट है डिप्लोमा ट्रेनिंग सिविल के नाम से। इसके लिए जो क्वालिफिकेशन रखी है वो सेम है कि आपकी 3 इयर्स डिप्लोमा होनी चाहिए और मिनिमम 70% मार्क्स होने चाहिए। अगर आप जनरल, OBC या EWS से बिलोंग करते हैं, ठीक है, और या ST से बिलोंग करते हैं, यानी कि 4 कैटेगरी से अगर आप बिलोंग करते हैं तो आपको 70% मार्क्स मिनिमम चाहिए। अगर आप SC से बिलोंग करते हैं तो सिर्फ पासिंग मार्क्स चाहिए, ठीक है। आप यहाँ नेक्स्ट देख सकते हैं कि इसके लिए जो आपकी ब्रांच होनी चाहिए वो सिर्फ सिविल इंजीनियरिंग वाले को ही अलाउ किया गया है, ठीक है। अगर आपने सिविल इंजीनियरिंग से डिप्लोमा किया है तो आप इस पोस्ट के लिए एलिजिबल हैं। एज जो आपकी रखी है वो सेम रखी गई है। और एक चीज़ और इंपॉर्टेंट है कि क्या इसको बीटेक वाले या हायर क्वालिफिकेशन वाले क्या इसके एलिजिबल हैं, तो यहाँ आप डायरेक्टली देख सकते हैं कि विथ और without diploma is not available, यानी कि हायर क्वालिफिकेशन अगर आपका BTech, MTech, ME, BE है तो आप इस फॉर्म को अप्लाई नहीं कर सकते अगर आपने डिप्लोमा नहीं किया है तो। चलिए नेक्स्ट आपके इसके रिलेटेड कुछ इंपॉर्टेंट पॉइंट देख लेते हैं। या आपको एज रिलैक्सेशन जो मैंने आपको बता दी है। अब आपके इंपॉर्टेंट पॉइंट देख लेते हैं कि इसके लिए जो आपकी जो फॉर्म फी है वो कितनी है, इसकी लास्ट डेट क्या है, इसकी सिलेक्शन प्रोसेस क्या है। देखिए सिलेक्शन प्रोसेस आपकी जो है इसकी एक होगी only written test computer based test will be conduct, यानी कि सिर्फ आपकी एक टेस्ट होगी, वो आपकी या तो रिटन टेस्ट होगी या तो आपकी CBT होगी, यानी कि ऑनलाइन या तो ऑफलाइन पेपर पे होगी, ठीक है। आपकी जो रिटन टेस्ट होगी वो ऑब्जेक्टिव टाइप होगी जिसमें आपके 4 ऑप्शंस होंगे और उसको सॉल्व करने के लिए आपको 2 घंटे के समय टोटल दी जाएगी। आपके जो क्वेश्चन होंगे वो 2 पार्ट्स में होंगे। पार्ट 1 में आपकी टेक्निकल होगी और पार्ट 2 में आपकी एप्टीट्यूड टेस्ट होगी, ठीक है, जिसमें आपकी 50 क्वेश्चन होगी और टेक्निकल के आपके 120 क्वेश्चन होंगे, यानी कि 120 क्वेश्चन आपके टेक्निकल जिस भी ब्रांच से आपने डिप्लोमा किया उससे रिलेटेड होगी और बाकी 50 क्वेश्चन आपकी एप्टीट्यूड टेस्ट होगी, ठीक है। अगर आपके जो आंसर है वो अगर रॉन्ग होते हैं तो आपके निगेटिव मार्किंग भी रखी गई 1/4, यानी कि अगर 4 क्वेश्चन आपके गलत होते हैं तो 1 नंबर आपकी माइनस कर दी जाएगी। चलिए अब देख लेते हैं कि इस एग्ज़ाम को क्वालिफाई करने के लिए जो क्राइटेरिया है, यानी कि कम से कम मिनिमम आपके 40% मार्क्स आपके पेपर 1 में, पार्ट 1 में, यानी कि 120 क्वेश्चन जो आपके ब्रांच से रिलेटेड वो, और 30% मार्क्स आपके पेपर 2 में, यानी कि पार्ट 2 जो आपकी हो गया एप्टीट्यूड उसमें होनी चाहिए, तभी आप कम से कम क्वालिफाई करेंगे। अगर इतनी भी मिनिमम मार्क्स अगर आपके नहीं होती है तो क्वालिफाई भी नहीं करेंगे अगर आप अनरिजर्व या EWS से बिलोंग करते हैं। रिजर्व वालों के लिए 30% मार्क्स पेपर 1 में और 25% मार्क्स पार्ट 2 में रखी गई, ठीक है। ये सिर्फ आपकी मिनिमम क्वालिफाइंग क्राइटेरिया है, ये आपके मेरिट लिस्ट में नाम आने की गारंटी नहीं है। ये सिर्फ आपको मेरिट लिस्ट में ना हो, आपके नाम कट ना जाए इसलिए आपको रखा गया कि कम से कम इतने मार्क्स तो आपको लाने ही पड़ेंगे, नहीं तो इसके बाद आपके नाम भी मेरिट लिस्ट में आने के चांसेस नहीं है, ठीक है। चलिए नेक्स्ट आपकी है कि इसमें आपकी जो एग्जाम सेंटर पड़ेगी वो कहाँ कहाँ है। तो आपको सिर्फ 3 ही एग्जाम सेंटर इन्होंने दी है। आपकी एग्जाम सेंटर जो होगी वो या तो आपकी क्या होगी, या तो आप दिल्ली चूज कर सकते हैं, या तो राजस्थान जयपुर, या तो आप देहरादून, ठीक है। इन तीनों में से आपके जो भी नियरेस्ट सेंटर है आप उसको चूज कर सकते हैं। आपको इन 3 सेंटर में से किसी एक में एग्जाम देना होगा। और एडमिट कार्ड जो आपकी होगी वो आपको ऑनलाइन मिलेगी, वो आपको पोस्ट के थ्रू नहीं मिलेगी, आप अच्छे से देख लीजिए। चलिए नेक्स्ट आपको इंपॉर्टेंट पॉइंट देख लेती है कि इसकी जो आपकी जो इसकी सैलरी होगी वो क्या होगी। तो आपको पता है कि जब भी किसी PSU में आपको जब जॉब के लिए रखे जाती है तो कुछ टाइम के लिए आपको पहले ट्रेनिंग पीरियड में रखा जाता है। अगर आपको जब ट्रेनिंग पीरियड में रखा जाएगी तो आपकी जो सैलरी होगी वो आपकी होगी 27,500 पर मंथ होगी, ठीक है। और जब आपकी ये ट्रेनिंग कंप्लीट हो जाएगी सक्सेसफुली, आप इस ट्रेनिंग को कंप्लीट कर लेंगे तो आपको जो पोस्ट दी जाएगी वो दी जाएगी junior engineer grade 4 at S1 level in supervisory category. इस नाम से आपको पोस्ट पे, इस पोस्ट को आपको दी जाएगी, जूनियर इंजीनियर की पोस्ट आपको दी जाएगी। आपकी जो बेसिक पे होगी वो 25,000 से स्टार्टिंग होगी, यानी कि 25,000 से स्टार्टिंग में आपकी बेसिक पे होगी। बाकी उसके अलावा आपके प्लस में बाकी सब TA DA HRA जितने भी अलाउंसेस होते हैं वो सारे मिला करके आपकी सैलरी अच्छी खासी हो जाएगी, ठीक है। आपकी जो ट्रेनिंग होगी वो कितने दिन की होगी, तो आप यहाँ देख सकते हैं कि जो भी लोग सिलेक्ट होंगे उनकी जो ट्रेनिंग होगी 1 ईयर के लिए होगी, ठीक है। 1 ईयर की ट्रेनिंग करने के बाद आपकी एक बॉन्ड होगी, आप अच्छे से देख लीजिएगा, बॉन्ड वाले रूल को अच्छे से आप पढ़ लीजिएगा, सर्विस एग्रीमेंट बॉन्ड भी आपकी होगी, ठीक है। ज़्यादातर PSU में जब जॉब होती है तो उसमें बॉन्ड वाली सिस्टम ये होती ही होती है, इसलिए आप इसको ज्वाइन करने से पहले इस सिस्टम को अच्छे से समझ लीजिए कि आपकी जो बॉन्ड वो 3 इयर्स आपको कम से कम उस ऑर्गेनाइजेशन में सर्विस करनी पड़ेगी। यानी कि अगर आप इसको ज्वाइन करते हैं तो आपको 3 साल से पहले आप वो जॉब छोड़ नहीं सकते किसी भी रीजन से, आपको कम से कम 3 इयर्स के लिए वहाँ पर वर्क करना पड़ेगा। अगर आप 3 इयर्स के लिए वर्क नहीं करते, छोड़ना चाहते हैं, तो आपको जनरल, OBC या EWS से बिलोंग करते हैं तो आपको बॉन्ड के अकॉर्डिंग आपको 2,50,000 रुपीज़ फाइन देनी पड़ेगी। अगर आप SC, SC या PW से बिलोंग करते हो तो 1,25,000 रुपीज़ आपको फाइन वहाँ देनी पड़ेगी, तभी आप उस जॉब को छोड़ सकते हैं। यही बॉन्ड की रूल होती है, ठीक है। आपको जो ट्रेनिंग पीरियड रखा जाएगा वो 1 ईयर की ट्रेनिंग पीरियड रखा जाएगा। अगर आप 1 ईयर के ट्रेनिंग पीरियड को कंप्लीटली कर लेते हैं सक्सेसफुली तो फिर आपको जो जूनियर इंजीनियर की पोस्ट दे दी जाएगी और आपकी जो सैलरी है वो अब जूनियर इंजीनियर वाली हो जाएगी, यानी कि बेसिक पे 25,000 और प्लस TA DA allowances जितनी भी वो सारी अलाउंसेस, ठीक है। अब देख ले कि एप्लीकेशन फ़ीस क्या है। तो एप्लीकेशन फ़ीस जो है वो Diploma electrical और सिविल दोनों के लिए 300 रुपीज़ रखी गई है। अगर आप SC, ST, PWD, ex serviceman या आप डिपार्टमेंटल कैंडिडेट हैं तो आपको फ़ी की कोई भी ज़रूरत नहीं है, ठीक है। चलिए नेक्स्ट अब देख लेते हैं कि इसको अप्लाई कैसे करनी है। तो आपको पता है कि फॉर्म जो आपको इसकी अप्लाई करनी है वो ऑनलाइन करनी है। www.powergrid.in में जाना है, वहाँ पर सेक्शन करियर सेक्शन में जाना है, फिर आपको जॉब अपॉर्चुनिटी में ओपन करनी है, फिर आपको रीजनल ओपन में करना है, northern region 1 Delhi recruitment and then recruitment for the post, इस नाम से आपको वहाँ पे एक एडवर्टाइजमेंट मिलेगी, ठीक है। वहाँ पर आपको जानी है और वहाँ पर जाकर आपको इसको अप्लाई करनी है ऑनलाइन, ठीक है। नेक्स्ट आपकी है इसके रिलेटेड कुछ इंपॉर्टेंट पॉइंट देख लेते हैं कि और भी कोई हम क्या है इसके रिलेटेड इंपॉर्टेंट पॉइंट्स हैं। अगर आपको ये आज का हमारा ये अपडेट अच्छा लगे तो हमारे अपडेट को लाइक जरूर कर दें। चलिए यहाँ देख लेते हैं कि ये जो फॉर्म है वो ऑल इंडिया नेशनल यानी कि इंडिया के किसी भी स्टेट से आप बिलोंग करते हो आप इस फॉर्म को फिलअप कर सकते हैं। मिनिमम एज इसके लिए 18 रखी गई है और मैक्सिमम एज मैंने आपको स्टार्टिंग में ही बता दी थी, ठीक है। फिर से मैं आपको बता दूं कि इसमें BTech, BE, BTech, ME, MTech कोई भी इसको अप्लाई नहीं कर सकते अगर आपने डिप्लोमा नहीं किया है तो। मिनिमम क्वालिफिकेशन और एसेंशियल क्वालिफिकेशन आपकी डिप्लोमा है, डिप्लोमा होनी ही चाहिए जिस भी ब्रांच से मैंने ऊपर आपको बताया था, ठीक है। चलिए नेक्स्ट आपकी इससे रिलेटेड इंपॉर्टेंट पॉइंट देख लेते हैं कि इसकी जो लास्ट डेट है वो कब है, इसकी स्टार्टिंग डेट जो है वो कब है। ठीक है, इसकी जो ओपनिंग डेट है इस फॉर्म को फिलअप जो करने की वो आपको आज से 10 बजे सुबह से स्टार्टिंग हो चुकी है, ठीक है। इसकी जो क्लोजिंग डेट है वो 15 जून तक रखी गई है, आप 15 जून तक इस फॉर्म को फिलअप कर सकते हैं। और जो कट ऑफ डेट आएगा आपकी, ठीक है, आपकी जो कट ऑफ डेट आएगी कि आप एग्जाम देने के लिए एलिजिबल है, यानी कि आपकी जो एडमिट कार्ड है ये सब सारी प्रोसेस जो आपकी वो 15 जून से लगभग स्टार्ट होगी। और जो रिटन टेस्ट की जो एग्जाम होगी, यानी कि चाहे वो रिटन टेस्ट हो चाहे वो कंप्यूटर बेस्ड टेस्ट हो, उसकी जो नोटिस है वो आपको वेबसाइट पर वो बता दी जाएगी जब भी उसकी एग्जाम से रिलेटेड कोई भी नोटिस आएगी। चलिए नेक्स्ट इंपॉर्टेंट पॉइंट देख लेते हैं। तो चलिए मैंने इस जॉब से रिलेटेड सारी डिटेल्स में आपको ये सारे पॉइंट बता दिए। अगर इसके बाद भी अगर आपको कोई भी डाउट रह जाता है, ठीक है, power grid corporation of India के रिक्रूटमेंट से रिगार्डिंग आपको कोई भी अगर डाउट रह जाता है तो आप कमेंट बॉक्स में मेंशन कर सकते हैं। चलिए अगर आपको हमारा आज का ये वीडियो अच्छा लगे तो इसको लाइक जरूर कर दीजिएगा और शेयर भी अपने फ्रेंड्स के साथ कर दीजिएगा और हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा। Thank you.